है आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rama sir में। आज फिर हम एक नई वीडियो के साथ आप सबके सामने उपस्थित हैं। आज की वीडियो है Simple Interest, साधारण ब्याज से संबंधित। सबसे पहले प्रश्न उठता है कि ब्याज क्या होता है, इंटरेस्ट क्या होता है। तो मैं आपको बता देना चाहता हूं कि जब कोई व्यक्ति या कोई कंपनी या कोई भी व्यापारी जब किसी भी व्यक्ति अथवा बैंक से, फिर से सुन लेंगे, जब कोई व्यक्ति या व्यापारी किसी भी व्यक्ति अथवा बैंक से कर्ज लेता है तो कुछ निश्चित अवधि के बाद, कुछ निश्चित समय के बाद वह बैंक अथवा व्यक्ति को कुछ अतिरिक्त धन भी चुकता करता है, देता है, चुकाता है, कुछ एक्स्ट्रा धन भी देता है। इसी को हम ब्याज कहते हैं। इसी को हम क्या कहते हैं? ब्याज कहते हैं। फिर से समझ लेंगे, जैसे मैंने आपसे ले लिया पाँच सौ रुपये, कितने दिनों के लिए? दो महीनों के लिए ले लिया। दो महीनों बाद मैंने आपसे वादा किया था कि मैं आपको पाँच सौ पचास रुपये दूंगा। कितना दूंगा? पाँच सौ पचास रुपये। तो इसका मतलब कि मैं कुछ ना कुछ परसेंटेज आपसे क्या कर रहा हूँ, आपको क्या कर रहा हूँ, ब्याज के रूप में दे रहा हूँ। यही आपका ब्याज कहलाता है, यही इंटरेस्ट कहलाता है। ठीक है, तो इसके बाद समझते हैं, सीधा प्रश्नों की तरफ बढ़ते हैं और प्रश्न देखते हैं Simple Interest से संबंधित। बहुत सारी विभिन्न प्रकार की जो प्रतियोगी परीक्षाएं आयोजित होती हैं, जैसे सामने आपकी लेखपाल की परीक्षा भी लगी हुई है, यूपी टेट सी टेट की परीक्षाएं लगी हुई है, मिलिट्री स्कूल के बच्चे तैयारी कर रहे हैं उनकी भी परीक्षाएं सामने हैं। तो इस प्रकार की जो भी परीक्षाएं आपके सामने हैं, नवोदय विद्यालय में भी प्रश्न पूछे जाते हैं Simple Interest से, और आपके kvs में पूछे जाते हैं, आपका जो बी एच यू का सी एच एस होता है उसमें भी परीक्षाओं में ये प्रश्न पूछे जाते हैं। तो Simple Interest लगभग लगभग हर परीक्षाओं में पूछे जाते हैं, चाहे वह यूपीपी की परीक्षा ही क्यों ना हो। तो उसमें से सब बहुत सारे प्रश्न आते रहते हैं। तो इसीलिए आज हमने Simple Interest से संबंधित कुछ प्रश्न लेकर आए हैं, जिससे आपको सॉल्व करवाएंगे व्हाइट बोर्ड पर। तो बिना देर किए चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। तो चलिए देखते हैं Simple Interest. प्रश्नों को सम्मिलित करने से पहले कुछ बातें समझ लेते हैं जो Simple Interest से संबंधित हैं। जैसे बहुत बार पूछता है ब्याज यानी इंटरेस्ट, ऐसे वर्ड आ जाते हैं तो आप समझ नहीं पाते हैं कि ब्याज दरअसल होता क्या है। जो नए बच्चे हैं, जो अभी आप कभी भी Simple Interest नहीं पढ़े हैं, वो अपना जान लेंगे। ब्याज माने इंटरेस्ट, यह क्या होता है? जो एक्स्ट्रा राशि कर्जधारक द्वारा दी जाती है, जैसे मूलधन के अलावा जो पैसा लिया गया था उसके अलावा जो एक्स्ट्रा राशि दी जाती है वही ब्याज कहलाती है। तो इसको क्या कहते हैं? ब्याज कहते हैं, इंटरेस्ट कहते हैं इंग्लिश में। इंग्लिश मीडियम वाले बच्चे भी जानते रहे, हिंदी मीडियम वाले बच्चे भी जानते रहे। दूसरा आपका आता है साधारण ब्याज, Simple Interest. Simple Interest साधारण ब्याज होता है, compound interest होता है, उसको भी जानते रहेंगे। तो साधारण ब्याज क्या होता है? किसी निश्चित अवधि के लिए, किसी निश्चित अवधि के लिए, जैसे तीन साल के लिए धन दिया गया है तो एक साल, दो साल, तीन साल में उतना ही परसेंट ब्याज लगाया जाएगा, मूलधन फिर वह जा करके मूलधन में नहीं जुड़ता है तो साधारण ब्याज यानी Simple Interest कहलाता है। जानते रहेंगे Simple Interest क्या होता है, साधारण ब्याज। मूलधन का हर साल अलग अलग निकाला जाता है, वही आपका Simple Interest कहलाता है। एक साल का निकालो, दो साल का निकालो, तीन साल का निकालो, चार साल, जितने साल का पूछा है निकाल करके अमाउंट जोड़ दो, वह मूलधन में जाकर के प्लस नहीं होगा तो वह साधारण इंटरेस्ट कहलाता है, Simple Interest कहलाता है। इसको एस आई से प्रदर्शित करते हैं, निरूपित करते हैं, इसको जानते रहेंगे एस आई से, ठीक है। उसके बाद आप, आपका आता है मूलधन। मूलधन का मतलब principal. मूलधन मतलब वह धन जो किसी व्यक्ति द्वारा कर्ज लिया गया है या दिया गया है, वह मूलधन कहलाता है। जो अमाउंट लिया दिया जाता है वही आपका principal अमाउंट कहलाता है, मूलधन कहलाता है, principal कहलाता है, ठीक है। क्या होता है principal, समझ में आया ना? जैसे मैंने आपको पाँच सौ रुपये दे दिया ब्याज पर, पाँच परसेंट ब्याज पर दे दिया, ये जो पाँच सौ रुपये मैंने दिया है आपको, यही आपका क्या कहलाता है, मूलधन कहलाता है, यानी principal कहलाता है। अगला पॉइंट है हमारा मिश्रधन यानी अमाउंट, ठीक है। अमाउंट इंग्लिश में बहुत सारे लोग समझ रहे होंगे, जो हिंदी मीडियम के बच्चे हैं उनको भी अमाउंट समझ में आ रहा होगा। मिश्रधन क्या होता है, ये मैंने आपको पाँच सौ रुपये मूलधन दिया था, ठीक है। <clears throat> इस पाँच सौ रुपये का आपसे मैंने पचास रुपये इंटरेस्ट लिया, ब्याज लिया, तो यानी हमने आपसे टोटल कितना लिया, पाँच सौ पचास रुपये। ये पाँच सौ पचास आपका मिश्रधन है। यानी मिश्रधन क्या होता है, जब मूलधन में ब्याज को जोड़ दिया जाता है उसी को हम मिश्रधन कहते हैं। जब मूलधन में ब्याज को जोड़ दिया जाता है उसे हम मिश्रधन कहते हैं। अगला आपका आता है रेट, ठीक है, दर। दर क्या होता है, पाँच परसेंट, सात परसेंट, जो हम निर्धारित करते हैं कि कितने प्रतिशत हमें ब्याज लेना है वही हमारा रेट कहलाता है, दर कहलाता है। कितनी अवधि के लिए दिया जाता है वह हमारा टाइम कहलाता है, यानी समय कहलाता है। जैसे हमने आपको पाँच साल के लिए दे दिया, आपने मुझे दस साल के लिए दिया, ये जो भी बैंक ने आपको पाँच साल के लिए कर्जा दिया, तो ये जो टाइमिंग दी जा रही है यही टाइम है आपका, यही समय है। इसको टी से निरूपित करते हैं, इसको आर से, इसको एस से और इसको पी से और इसको एस आई से। ये जानते रहेंगे जो इंग्लिश के नेम है इन्हीं का पहला अक्षर जो है इसी से हम निरूपित करते हैं। अब बच्चों बिना देर किए चलिए आप बढ़ते हैं आप सीधा प्रश्नों की तरफ। तो चलिए आज का पहला प्रश्न देखते हैं। पहला प्रश्न है हमारा Simple Interest से। एकदम देखिए, एक चीज ध्यान रखिए आप लोग, पहले हम एकदम सरल प्रश्नों को ले रहे हैं, फिर उससे कठिन, फिर उससे कठिन, फिर उससे कठिन प्रश्नों को इंक्लूड किया जा रहा है। तो पहले एकदम सिंपल सा एग्जाम्पल लिया है हमने, रुपया पंद्रह सौ का, पंद्रह सौ रुपये का पाँच परसेंट वार्षिक ब्याज की दर से आठ वर्ष का साधारण ब्याज क्या कीजिए, ठीक है। ध्यान रखेंगे कितने रुपए का है, पंद्रह सौ रुपए का पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से आठ वर्ष का साधारण ब्याज ज्ञात कीजिए। अब ट्रेडिशनल मेथड हमारा कहता है कि सबसे पहले हम लिख लेंगे मूलधन। मूलधन हमारा कितना है, पंद्रह सौ रुपये है, ठीक है। दर क्या है हमारा? दर पाँच प्रतिशत है। उसके बाद टाइम कितना है, समय क्या दिया है? समय हमारा आठ वर्ष दिया है। उसके बाद ज्ञात क्या करना है? साधारण ब्याज। देखिए एकदम ट्रेडिशनल मेथड से चल रहे हैं। तो साधारण ब्याज बराबर मूलधन गुणे दर गुणे समय अपान हंड्रेड यानी बटे सौ, ठीक है। मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ, ये हमारा सूत्र होता है। क्या करेंगे? मूलधन कितना है हमारा? पंद्रह सौ रुपये। दर कितना है? पाँच प्रतिशत। समय कितना है? आठ साल। अपान हंड्रेड, दो जीरो को दो जीरो से काट दो, ठीक है। आठ पंजे चालीस, पंद्रह चौका साठ रुपया छः सौ निकल करके हमारा आंसर आ गया। इस तरीके से आप किसी भी प्रश्न को हल कर लेंगे। ऑप्शन में जाइए, देखिए क्या कोई ऑप्शन मिल रहा है। जी हाँ बिल्कुल, पहला ऑप्शन ही हमारा राइट मिल रहा है। ऑप्शन नंबर ए करेक्ट है, छः सौ रुपये। इस तरीके से आप प्रश्नों को हल करते हुए चलेंगे। अब थोड़ा कठिन प्रश्न लेते हैं, चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। चलिए बढ़ते हैं अगले प्रश्न की तरफ। देखिए अगला प्रश्न, अभी आपको मैंने बताया था साधारण ब्याज ज्ञात करने का तरीका। अब थोड़ा सा इसमें डिफरेंस लेते हैं, कितने धन का। अब आपको क्या ज्ञात करना है? मूलधन ज्ञात करना है, ठीक है। कितने धन का साधारण ब्याज पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से पाँच वर्ष में रुपया पचहत्तर हो जाएगा। ये पचहत्तर क्या है? साधारण ब्याज दिया हुआ है, तो जानते रहेंगे। फिर से लिख लेते हैं हम आपकी जानकारी के लिए। साधारण ब्याज बराबर पचहत्तर रुपया है, ठीक है, रुपया पचहत्तर। उसके बाद क्या दिया है आपका? दर कितना दिया है? पाँच प्रतिशत दिया है। समय कितना दिया है? समय आपका पाँच वर्ष दिया है। ये तीन चीजें आपकी दी गई हैं। ज्ञात क्या करना है? मूलधन आपका ज्ञात करना है, कितने धन का, यानी मूलधन क्या था। तो सूत्र देखेंगे क्या होता है। मूलधन का सूत्र होता है, मूलधन बराबर होता है साधारण ब्याज, ठीक है, गुणे सौ, साधारण ब्याज इंटू हंड्रेड अपान दर गुणे समय, दर गुणे समय। इस सूत्र में आप रख देंगे तो मूलधन आसानी से ज्ञात हो जाएगा। चलिए देख लेते हैं साधारण ब्याज कितना दिया है। साधारण ब्याज आपका पचहत्तर दिया है, पचहत्तर रख दिया मैंने। हंड्रेड का मल्टीपल दिया था, हंड्रेड रख दिया। अपान दर दिया है पाँच, समय दिया है पाँच वर्ष। अब इसी को सॉल्व कर लीजिए आप, आसानी से आ जाएगा। देखिए क्या करना है, ऐसे ही काट दीजिए आप, पचहत्तर बटे पच्चीस, यहाँ पर हंड्रेड है तो हंड्रेड का हंड्रेड ऐसे कर दीजिए, पच्चीस तिहाई पचहत्तर कट गया, तीन सौ आपका आ गया। ये आपका आंसर निकल कर आ गया रुपया तीन सौ। अब चलिए ऑप्शन में देखते हैं, तीन सौ हमारा किसी ऑप्शन में है। जी हाँ बिल्कुल, ऑप्शन नंबर थर्ड में हमारा देखिए तीन सौ रुपये दिखा रहा है। तो क्या करना है, ये तो मैं आपको नॉर्मली ट्रेडिशनल मेथड से बता रहा हूँ, ऐसे लिखते हुए आपको लिखने की जरूरत नहीं है, आपको पता होना चाहिए क्या पूछा है। मूलधन पूछा है, मूलधन का सूत्र होता है साधारण ब्याज, साधारण ब्याज पचहत्तर गुणे सौ, सौ कर दीजिए या तुरंत इसको सौ का गुणा करिए पचहत्तर सौ हो जाएगा। उसके बाद क्या करिए, आपका दर गुणे समय होता है पाँच पच्चीस पच्चीस हो जाएगा, पच्चीस काटिए, पच्चीस तिहाई पचहत्तर, तीन सौ रुपये यहीं पर आधे लाइन में भी एक लाइन पूरा भी नहीं लगेगा, आपको दस सेकंड का भी टाइम नहीं लगने वाला है Simple Interest में, यहीं से आपका आंसर निकल करके आ जाएगा, क्योंकि आप कॉम्पिटेटिव एग्जाम में बैठने जा रहे हैं, आपके पास इतनी टाइम नहीं होगी। तो ये ध्यान दे रहिए, तुरंत क्या करिए, पचहत्तर में सौ का नहीं ऐसे काट पा रहे हैं, सेवेंटी फाइव में पाँच पच्चीस पच्चीस का गुणा कर दीजिए, पच्चीस तीन पचहत्तर तीन निकल के आ गया है, हंड्रेड का मल्टीपल कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा निकल करके। ठीक है, तो इस तरीके के प्रश्न आते हैं तो आप आसानी से सॉल्व कर लीजिएगा। चलिए एक प्रश्न और देते हैं, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस प्रतिशत दर से, अब क्या ज्ञात करना है आपको, परसेंटेज ज्ञात करना है, किस प्रतिशत दर से रुपीज एटीन हंड्रेड यानी वन, वन थाउजेंड एट हंड्रेड, अट्ठारह सौ रुपये का, अच्छा वास्तव में गणित की भाषा में अट्ठारह सौ नहीं होता है, जानते रहेंगे एक हज़ार आठ सौ होता है। रुपया अठारह सौ का पाँच वर्ष का ब्याज रुपया दो सौ होगा। कितने वर्ष का, अट्ठारह सौ रुपये का पाँच वर्ष का ब्याज दो सौ रुपये हो जाएगा। कितना परसेंट दर लगा दें, माने आप अट्ठारह सौ रुपये दे रहे हो किसी व्यक्ति को पाँच वर्ष के लिए और उससे आप ब्याज सिर्फ दो सौ रुपये वसूलना चाहते हो, तो आपका दर क्या होगा, परसेंटेज आप कितने परसेंट पे दे दो कि यही दो सौ रुपये आ जाए आपको। बात समझ में आ रहा है ना। चलिए देखते हैं अब क्या होता है इसका, आप समझेंगे। पहले तो साधारण ब्याज समझ लेंगे क्या है, उसके बाद साधारण ब्याज आपका दो सौ रुपये आ रहा है, ठीक है। अट्ठारह सौ क्या है, ये भैया हमारा जो है क्या है, इसको अट्ठारह सौ रुपये समझ लेंगे, ये मूलधन हो गया आपका, वर्ष पाँच वर्ष टाइमिंग हो गया आपका, ठीक है। इस तरीके से आपको निकालना होता है। तो चलिए देखते हैं क्या हो जाएगा। अब आपका दर निकालना है, तो दर का सूत्र क्या होता है, दर बराबर होता है साधारण ब्याज, साधारण ब्याज गुणे हंड्रेड गुणे सौ बटा आपका क्या हो जाएगा, मूलधन गुणे समय। ये चीजें आप देख लेंगे, दर निकल करके यहाँ से आ जाएगी। दर बराबर अब फिर से क्या करना है आपको, साधारण ब्याज, साधारण ब्याज आपका है दो सौ गुणे सौ दिया है, सौ लिख लेंगे। उसके बाद आपको क्या करना है, मूलधन, मूलधन हमारा दिया है अट्ठारह सौ रुपये, यहाँ आपको पहले ही मैंने बता दिया है। समय आपका दिया है पाँच वर्ष। अब क्या करना है, इसको यहीं पर सरल कर लो, दो जीरो को दो जीरो से काटो, पाँच बीसा में सौ यहाँ पर चला गया, बीस दूनी चालीस, बटे अट्ठारह निकल करके हमारा आंसर आ गया। देखिए चालीस बटा अठारह, यहाँ पर कोई आंसर नहीं दे रहा है। अब क्या करना है, इसको सरल करिए, दो से काटिए, बीस दूनी चालीस और नौ दूनी अट्ठारह, निकल करके आ गया हमारा बीस बटा नौ। आंसर हमारा यह भी है। अब भी नहीं मिल रहा है, सही बटे में मिल रहा है, तो इसका सही बटा निकाल लेंगे। सही बटा निकालने के लिए हम क्या करते हैं, बीस से में नौ से भाग देते हैं, काटिए नौ दूनी अट्ठारह, बचा यहाँ पर दो, तो क्या हो गया आपका, निकल करके आ गया दो सही दो बटा नौ। ये परसेंटेज निकल करके आ गया हमारा, यही आपका आंसर है। अब चलिए ऑप्शन में मिलान करते हैं, दो सही दो बटा नौ कहीं पर है तो ऑप्शन नंबर बी में दिख रहा है आपको, ये आपका राइट आंसर हो गया। ठीक है, इस तरीके से आपको प्रश्नों को हल करना है। अब बिना देर किए चलिए अब थोड़ा सा स्पीड में लगाएंगे, अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं। चलिए देखते हैं अगला प्रश्न क्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कितने समय में। देखिए अभी तक हमने आपको दर निकालना बता दिया, मूलधन निकालना बता दिया, और क्या निकालना बता दिया था आपको, जो है हमने मिश्रधन सॉरी साधारण ब्याज निकालना बता दिया था। अभी हम देखते हैं कितने समय में, यानी हमको निकालना है समय, टाइमिंग निकालनी है आपको, टाइम निकालना है कितने समय में बारह सौ रुपये का मूलधन हमारा ये हो गया, जानते रहेंगे मूलधन बारह सौ रुपये है। साधारण ब्याज, ब्याज इसका कितना है दो सौ अट्ठासी रुपये है, और इसका दर कितना है आठ परसेंट है। तो कितने समय में रुपया बारह सौ का साधारण ब्याज रुपया दो सौ अट्ठासी होगा, जबकि ब्याज की दर आठ परसेंट है। कितनी है, एट परसेंट जो है वार्षिक है। तो देख लेंगे दो वर्ष, तीन वर्ष, चार वर्ष, पाँच वर्ष ऑप्शन आपका सामने है। इसको हल करते हैं तो सबसे पहले निकालेंगे समय। तो यहाँ पर समय का सूत्र लगाते हैं। समय का सूत्र होता है साधारण ब्याज गुणे सौ बटे मूलधन गुणे दर। निकल रहा है आपका, साधारण सा तरीका है, इसी पे आप रख दीजिए आ जाएगा। समय निकालने के लिए टी बराबर क्या हो जाएगा आपका साधारण ब्याज। साधारण ब्याज का मतलब simple interest. Simple interest आपका कितना है दो सौ अट्ठासी रुपये है। दो सौ अट्ठासी गुणे सौ बटे मूलधन, मूलधन हमारा बारह सौ रुपये है, समय आठ परसेंट है। क्या करिए, यहीं पर सरल करिए, दो जीरो को दो जीरो से काटिए, खत्म हो जाएगा। अब चलिए बारह से इसको काटते हैं, बारह दूना चौबीस, बारह चौक अड़तालीस, चौबीस आ गया, यहाँ पर काट लिए। जो बच्चे कमज़ोर हों दो सौ अट्ठासी में यहाँ पर बारह से भाग दे करके चेक कर लेंगे, आपका चौबीस निकल करके आ जाएगा आंसर। ऐसे भी करके आप काट लेंगे, ठीक है। चौबीस निकल कर आ गया। अभी आप देखेंगे आठ बच रहा है, चौबीस आपके पास टाइम नहीं है कि आप चौबीस बटे आठ लिखो फिर ले जाओ काटो, यहीं फिर काटो, एट वन जा एट, एट थ्री जा ट्वेंटी फोर, आठ त्रिक चौबीस, फिर आपका निकल करके आ गया तीन वर्ष। ये देखिए आपका आंसर आ गया निकल करके यही एक लाइन में। और इसको सरल तरीके से आप कैसे हल कर सकते थे, साधारण ब्याज में कोई ट्रिक लगाने की जरूरत नहीं है। समय पूछा है, समय आपको पता है, साधारण ब्याज इसका सूत्र अपने दिमाग में रखिए, तुरंत करिए। दो सौ अट्ठासी गुणे सौ बटे बारह सौ गुणे आठ, यहीं पर दो जीरो दो जीरो से काटिए, यहाँ काटिए चौबीस आएगा, आठ तिरिक चौबीस तीन काटिए, एक मिनट में आपका आंसर निकल कर आ जाएगा थ्री ईयर। समझ में आ रहा है ना? तो थ्री इयर्स का निकल कर आ गया, टाइमिंग आपकी ता-, तीन साल निकल के आ गई। तो ऑप्शन में चलिए देखते हैं कौन सा सही होता है। ऑप्शन में बी ऑप्शन सही हो रहा है, तीन वर्ष। तो आपको वीडियो कैसी लग रही है ये कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताएं। जो व्यक्ति या जो भी बच्चे हमारे देख रहे हैं या जो बड़े लोग भी देख रहे हैं जो यूपी टेट सी टेट की तैयारी कर रहे हैं या अन्य कॉम्पिटेटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, वो लोग भी इसको सवाल को हल करते हुए हमें बताने से पहले ही अपना आंसर जो है, ऑप्शन जो है, आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए, हम आपको तुरंत रिप्लाई देंगे कि आपका आंसर सही है या गलत है। बहुत सारे लोग ज्वाइन करते हैं तो आपको जानते रहिए रात्रि के आठ बज रहे हैं और आठ बजे ये क्लास चलाई जा रही है। फिर आपकी तुरंत इस क्लास के बाद नौ बजे इंग्लिश की क्लास चलाई जाएगी, उसको भी आप लोग ज्वाइन करें। तो चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। थोड़ा सा टिपिकल क्वेश्चन लिया गया है, सिर्फ समझने की देरी होगी आपको इसमें, और इसका आंसर आप तुरंत कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए। हम देखना चाहते हैं कि कौन सा ऑप्शन आपका आ रहा है और राइट है कि नहीं, ये भी हम आपको तुरंत बताएंगे। तो आप लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ये सवाल लगाइए, फिर भी हम आपको बता देते हैं और पढ़ देते हैं सवाल। पहला सवाल, ये सवाल है आपका, चार सौ रुपये बैंक में, रुपया चार सौ बैंक में पाँच सही एक बटा दो यानी साढ़े पाँच प्रतिशत वार्षिक ब्याज की दर से जमा किया गया। ठीक है, बैंक में चार सौ रुपये पाँच सही एक बटा दो वार्षिक ब्याज की दर से जमा किए गए। बताइए चार वर्ष में यह राशि कितनी हो जाएगी, यानी यह राशि कितनी हो जाएगी। कमेंट बॉक्स में आप लोग कमेंट करके बताइए। अब आप समझिए, ऑप्शन ए दिया है अट्टी एट और बी ऑप्शन दिया है फोर हंड्रेड, तीसरा दिया है फोर हंड्रेड एट्टी एट और डी दिया है पाँच सौ अस्सी यानी फाइव हंड्रेड एट्टी। तो चलिए इसका हल देख लेते हैं। पहले आप लोगों को मैं टाइम दे रहा हूं, आप लोगों के पास दस सेकंड बीस सेकंड जो भी आप टाइम लेना चाहें तब तक मैं बोल रहा हूं, आप लोग इसको हल करते रहें। तो क्या करना है इसको, इसको आप हल करके हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए अपना राइट आंसर। हम वेट कर रहे हैं आप सबके राइट आंसर का और देखना चाहते हैं कि आपको पांचवा प्रश्न कैसा लग रहा है या आप हल कर पाते हो कि नहीं हल कर पाते हो। देखते हैं कौन राइट आंसर कमेंट करता है, कौन रॉन्ग करता है। चार ऑप्शन है, जो ऑप्शन आपको सही लग रहा है ए बी सी डी में, आप उसको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। जल्दी करिए आप लोग, फटाफट लगाइए, कमेंट करते रहिएगा। और अगर आप, आप हमारे चैनल पर नए हैं, अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं, तो आपसे निवेदन है, आपसे आग्रह है कि आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको हमारी वीडियो समय समय पर मिलती रहे। इसलिए आप बेल आइकन भी दबा दीजिए। वीडियो अगर पसंद आ रही है तो वीडियो को करिए लाइक और अधिक से अधिक दोस्तों को करिए शेयर। चलिए अब इसका हल शुरू करते हैं। और काफ़ी लोगों ने देखा है, राइट आंसर दिया है, कुछ लोगों ने रॉन्ग भी दिया है। चलिए देखते हैं क्या होता है हल। इसका हल हम लोग देखते हैं। सबसे पहले क्वेश्चन को समझिए। रुपया चार सौ ये हमारा क्या है? ये हमारा मूलधन है। क्या है हमारा? मूलधन है। कितना प्रतिशत ब्याज है? तो मूलधन हमारा क्या निकल के आ गया समझिए। मूलधन हमारा जो है चार सौ रुपये है।
उसके बाद हमारा दर क्या है, दर हमारा पाँच दूने दस एक ग्यारह बटा दो है। और उसके बाद क्या है आपका समय, समय कितना दिया है हमारा, चार वर्ष दिया है। अब हमसे पूछा क्या जा रहा है, चार वर्ष में यह राशि कितनी हो जाएगी, तो हमसे पूछा जा रहा है मिश्र धन पूछा जा रहा है। लेकिन सबसे पहले हम साधारण ब्याज का सूत्र लगाएंगे। साधारण ब्याज बराबर होता है मूलधन गुणे दर गुणे समय बटा सौ। क्या करना है आपको, मूलधन हमारा दिया है चार सौ गुणे ग्यारह बटा दो गुणे समय चार वर्ष अपान हंड्रेड। इस तरीके से दो जीरो दो जीरो से खत्म करिए, दो दूनी चार, ग्यारह दूना बाईस, बाईस चौक अट्ठासी। ये हमारा क्या निकल कर आ गया, ये हमारा अट्ठासी आंसर नहीं निकला है, ये हमारा निकल गया साधारण ब्याज। ये इसका साधारण ब्याज निकल के आ गया। हमसे पूछ रहा है मिश्र धन, तो मिश्र धन बराबर होता है मूलधन प्लस जो आपका ब्याज निकल करके आता है। तो ये हमारा ब्याज है, मूलधन था हमारा चार सौ, ब्याज था हमारा अट्ठासी रुपया, तो हमारा रुपया निकल करके आ गया चार सौ अट्ठासी। क्या रुपया निकल कर आ गया, चार सौ अट्ठासी। ये हमारा आंसर निकल करके आ गया। तो आपका राइट आंसर क्या होगा, ऑप्शन नंबर सी, चार सौ अट्ठासी रुपए। तो आज की वीडियो आपको कैसी लगी ये आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइए। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए लेते हैं आपसे विदा।